नमस्कार, मैं शुक्ला सर। आ, अगर आप अपने बच्चों को IIT-JEE की तैयारी के लिए कोटा भेजना चाहते हैं तो ये वीडियो आपको पूरा देखना चाहिए। दरअसल जब हमारे बच्चे टेंथ पास करते हैं या कई बार वो नाइन्थ में रहते हैं, सिक्स में रहते हैं, तभी हम लोग उनके IIT-JEE की तैयारी के लिए राजस्थान के कोटा में भेजने का प्रोग्राम बनाने लगते हैं। अच्छी बात है, कैरियर ज़रूरी है बच्चे का, लेकिन जो कोटा की बारे में ये मैं आज डिटेल बताऊंगा, इससे आपको एक आइडिया आएगा कि आपके बच्चे को कोटा भेजना चाहिए आपको या फिर घर पे उसकी तैयारी करवानी चाहिए। सबसे पहले जो हम बात करेंगे, ऐसा कहा गया है कि स्वास्थ्य एक संपूर्ण संपदा है, अर्थात सबसे बड़ी दौलत स्वास्थ्य है। जब आपका बच्चा कोटा जाता है तो उसका जो सबसे पहला प्रॉब्लम क्रिएट होता है वो हेल्थ का होता है, स्वास्थ्य उसका गिरने लगता है, क्योंकि वो अच्छा खाना अपने घर का खाया हुआ रहता है और जब वो कोटा में जाता है तैयारी के लिए तो वहाँ पे जो भी टिफिन की सर्विस है या होटल्स है, लॉज है, जिस भी व्यवस्था को आप वहाँ पे जा कर के फॉलो करेंगे वो उतना अच्छा खाना, उतना न्यूट्रिशन नहीं दे पाता, जिससे पहली जो सबसे पहली समस्या उभर करके सामने आती है कोटा जाने वाले बच्चों की, वो है उनका स्वास्थ्य गिरने लगता है। अगर अब हम स्वास्थ्य को हटा भी दें तो अब दूसरी बात पर आते हैं कि क्या होता है एक्चुअल में कोटा में क्या होता है। अगर आप कोटा शहर में एक साल रुक करके देखिए तो आपको पता चल जाएगा कि वहाँ जो फैकल्टीज़ हैं coachingclass में पढ़ाने वाले प्रोफेसर, वो बहुत तेज़ी के साथ नए नए coachingclass बनाते रहते हैं। इसका मतलब ये हुआ कि कहीं वो स्थिर नहीं रहेंगे। आपको मान लीजिए कि मिस्टर एक्स का coachingclass बहुत अच्छा चल रहा है, इस साल उसने बहुत अच्छे आईआईटी रैंकर्स दिए हैं, लेकिन वो अगले साल जो प्रोफेसर उनको पढ़ाए हैं वो टूट जाते हैं और दूसरी जगह पर एक नया क्लासेस बना लेते हैं। तो आप तो पुराने क्लासेस में हैं, अब उन्होंने नया बना लिया, उनकी फैकल्टीज़ पूरी बदल गई और जो नई फैकल्टी आपके बच्चे को मिली वो इतनी अधकचरी होती है नॉलेज के मामले में कि मुझे माफ़ करना, उनको खुद बहुत अच्छा ज्ञान नहीं होता है जेई और neet की तैयारी के लिए। तो दूसरा प्रॉब्लम यह है कि बार-बार वहाँ की फैकल्टी स्विच होती रहती है, जहाँ उन्हें ज़्यादा पैकेज मिलेगा, वो एक पूरा खेल है कोटा शहर में, और वो वहाँ पे चले जाएंगे। अब हम बात करते हैं तीसरी बात। हमने पहली बात आपको समझा दी कि आपके बच्चे का स्वास्थ्य जरूर गिरेगा कोटा में जा करके। दूसरा पॉइंट हमने बताया कि वहाँ की फैकल्टी बहुत तेज़ी के साथ बदलती रहती है और कोटा शहर इसीलिए जाना जाता है कि बार-बार वहाँ पे स्विच होते रहते हैं प्रोफेसर्स।
तीसरी बात क्या होता है कि जब बच्चा आपका टेंथ से इलेवेंथ में जाता है तो उस कंडीशन में वो कॉलेज में जाने का महसूस करता है अपने को कि कॉलेज में मैं जा रहा हूँ, और कोटा में तो पूरे भारत के कॉलेज के लोग आकर के बैठे हुए हैं। वहाँ पे वो दोस्त बनाने लगता है नया नया, और धीरे धीरे उसका पढ़ाई से मन खत्म होने लगता है। गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड का वहाँ वो सिलसिला चलता है कि आप जा करके एक बार रुक करके देखिए, आपको समझ में आ जाएगा कि झुंड के झुंड दोस्त निकल रहे हैं और वो एक दूसरे के साथ में पहले तो घूमेंगे, बाद में जब उनका रैंक खराब होने लगता है तो एक दूसरे को ब्लेम करना शुरू कर देते हैं कि नहीं तेरे वजह से हुआ, तूने मुझे रात को फ़ोन किया था, तूने मुझे रात को फ़ोन किया था, मैं तेरे साथ घूमने गया, मैं तेरे साथ घूमने गई, और इस तरीके से पूरा रिजल्ट वहाँ का खराब हो जाता है। और फिर एक दूसरे को ब्लेम करते हैं तो टेंशन आता है। अब टेंशन में बच्चे धीरे धीरे सुसाइड भी करने लगते हैं और आपको लगता है कि हमारा टेस्ट खराब हो रहा है। आप तो सोचते हैं कि हमने अपने बच्चे का बहुत बढ़िया करा दिया है और बढ़िया रिजल्ट आएंगे, आईआईटी में सिलेक्शन हो जाएगा, लेकिन ऐसा कुछ नहीं होता है। इन तीन बातों पर गौर फरमाने के बाद जो चौथी बात मैं आपको बताने जा रहा हूं वो बहुत ध्यान से सुनिएगा और आप जा करके पता लगा लीजिए, पूर्ण सत्यता मैं कह रहा हूं इस बारे में, जिस बात को आपको मैं बताना चाहता हूं। वहां पे एक गैंग सक्रिय है जो बच्चों को बहला फुसला करके उनकी दोस्ती लड़कियों से या लड़कों से करा देती है और बाद में ब्लैक मेलिंग करने लगती है कि अगर आप ऐसा नहीं करोगे तो ये फोटो आपके मॉम के डैड को भेज दिया जो भेज दूंगा मैं। और इस तरीके से वो बच्चा धीरे धीरे घुटन में जा जाता है और तनाव इतना बढ़ जाता है कि लास्ट में वो सुसाइड करता है। अगर अकेले कोटा शहर की बात हम करें तो ढेर सारे ऐसे बच्चे हैं जो प्रतिवर्ष काल के गाल में समा जाते हैं। उसका कारण है तनाव, उसका कारण है वो गैंग जो सक्रिय हुआ है। अगर आप विश्वास नहीं करते हैं तो आप कोटा शहर से थोड़ी ही दूर पर आहूजा मॉल है जहां ढकनिया तालाब है, वहां जाकर के आप ऐसे गैंग को देख सकते हैं जहां बच्चे अक्सर घूमा करते हैं। अब अगर आप जाएंगे तो इन चीज़ों को वहां देख पाएंगे, करीब से समझ पाएंगे। पांचवा पॉइंट जो हम डिस्कस करने रहे हैं कि भाई कोटा में आपका बच्चा जब चला जाता है तो वो आपके परिवार का माहौल बिल्कुल नहीं पाता है और जब पारिवारिक माहौल उसे नहीं मिलता तो उसे बूस्ट करने के लिए, इंटरनल मोटिवेट करने के लिए कोई नहीं होता, न वहाँ मम्मी होती है न पापा होते हैं। और फैकल्टीज़ भी इस तरीके से ट्रीट करती है जैसे आपके बच्चा ही, बच्चे को ही कुछ नहीं आता, बाकी सब लोग वहाँ पे बहुत अच्छे हैं। इस तरीके से बच्चा धीरे धीरे घुटन महसूस करने लगता है और ओवरऑल उसकी लाइफ बनने की जगह बिगड़ने लगती है। कुछ जो बच्चे होशियार हैं वो थोड़ा बहुत वहाँ से सीख करके वापस आ जाते हैं, बीएससी एमएससी करने लगते हैं या कि सोचते हैं कि हम एक गलत फैसला ले लिए। अगर आप अपने बच्चे को कोटा भेजना चाहते हैं पढ़ाने के लिए, IIT-JEE या neet की तैयारी के लिए, तो एक बार इस वीडियो को धैर्यपूर्वक पूरा सुनिएगा, क्योंकि हो सकता है ये सूचनाएं आपके बेहद काम में आ जाएं। मैं प्रोफेसर शुक्ला, 21 ईयर से मैथ एंड साइंस का कोच, आप सभी को नए नए इन्फॉर्मेशंस के बारे में, एजुकेशन से रिलेटेड चीज़ों से बताते रहूँगा। धन्यवाद फॉर वॉचिंग this video.